नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं, मैं Motivational Coach Nishat Boora आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे इस यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों, मैं आपको इस आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे हमें अपने बच्चों की साइकोलॉजी को समझना है। दोस्तों, हमारे बच्चे क्या होता है, बच हमेशा बताया जाता है कि जो बच्चा होता है वो सबसे ज़्यादा उसका क्लोज फ्रेंड कौन होता है, उसके पिताजी होते हैं, यानी कि उसके पेरेंट्स होते हैं, उसके पेरेंट्स उसके सबसे क्लोज फ्रेंड होते हैं। लेकिन आज के टाइम में हम देख रहे हैं कि बच्चा पेरेंट्स से इतना कट ऑफ रहने लग गया, इतना अलू, अलग रहने लग गया कि वो पेरेंट्स से सारी बातें शेयर ही नहीं कर रहा, क्योंकि उसके पास टाइम नहीं है। उसके पास जब टाइम होता है तो पेरेंट्स के पास में टाइम नहीं होता है, और पेरेंट्स के पास टाइम होता है तो बच्चा कहीं मोबाइल के ऊपर लगा हुआ है, कहीं डिजिटल क्लास उसने ज्वाइन किया हुआ। मैं आपको एक बार बता देना चाहता हूँ कि जो डिजिटल क्लास, इसके आपने परिणाम देख लिए होंगे कितनी खतरनाक हो रही है ये बच्चों के लिए। जो डिजिटली वो बच्चा जो पढ़ रहा है वो बच्चों की साइकोलॉजी, मेंटल रेस्ट नहीं ले पा रहा है, और ये कहीं ना कहीं उसकी आईसाइट्स को भी इतना कमज़ोर कर देगा और फिज़िकली बच्चे को इतना हम कमज़ोर कर देंगे कि आने वाले टाइम में बहुत भयावह सिचुएशन पैदा हो जाएगी हमारे लिए। तो इसके लिए मैं बताना चाहता हूँ कि जितना जल्दी हो सके उसको बच्चे को फिजिकल एक्टिविटीज़ में आप इन्वॉल्व कीजिए, सो that कि उसकी जो साइकोलॉजी है वो चेंज हो सके और वो एक मिंगल अप हो सके, अपने जो कलीग्स हैं उनके साथ में वो मिंगल अप हो जाए और जो उसकी अंदर की भावना है वो सारी निकलनी शुरू हो। जब तक अगर आप उसको आ, अभी कोविड के बाद सारी सिचुएशंस क्लियर हो गई हैं, सब साफ़ हो गए, तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों की फिज़िकल एक्टिविटीज़ करवानी चाहिए और उसको एक मोटिवेशनल इतना आ, हमेशा उसको मोटिवेशनल ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है। यानी कि साइकोलॉजिकल ट्रेनिंग माँ बाप की ज़िम्मेदारी बनती है कि उसको हमारे बच्चों को वो आ, आप साइकोलॉजिकल ट्रेनिंग देते रहें। क्योंकि क्या मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी मैंने पीछे सर्वे किया कि उसमें ये सिचुएशन आई है कि जो बच्चे हैं वो बहुत ज़्यादा मेंटली तौर पे बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुके हैं, क्योंकि उनके पास बात करने को कोई दूसरा साथी नहीं है। क्योंकि आप सबको पता है यार, हम इंसान हैं, इंसान एक सोशल वो है, सोशल नेटवर्क बनाता है अपना, और अगर आप सोशल नेटवर्क नहीं बनाएंगे तो वो एक ऐसी सिचुएशन पैदा हो जाएगी जहाँ जो हमारे प्राकृतिक जीवन है उससे हम बिल्कुल उल्ट हो रहे हैं। और दूसरा, हम पूरे दिन एक कमरे के अंदर बंद हो रहे हैं, हम पूरे दिन एक कमरे के अंदर या एक घर के अंदर रह रह के इतना हमारे स्वभाव में चेंज आ गया। अगर आप भी इन सारी सिचुएशन से परेशान हैं तो आप मुझे दिए हुए नंबर पे व्हाट्सअप कीजिए। इसके लिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, हमने एक ऐसे स्कूल की स्थापना की जहाँ पर ये सारे की सारी फैसिलिटी, यानी कि बच्चों को हम साइकोलॉजिकली और फिजिकली ऐसे ट्रेनिंग देंगे सो that कि वो जो आपने देखा कि जो उसके अंदर कमियां पाई गई वो हम उसको दूर करने की कोशिश करते हैं। और टाइम टू टाइम हम उसमें मोटिवेशनल सेमिनार्स इतने अटेंड करते हैं कि बच्चा हमेशा हाई स्पिरिट में, यानी कि हाई मोराल में हमेशा आपको देखने को मिलेगा। और दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ, मुझे बताने में बहुत खुशी हो रही है कि आपके हिसार शहर के, यानी कि hisrcantt में हमने उस एक ऐसे इंस्टीट्यूट की स्थापना की जहाँ पर आपको ये सारी बच्चों को हम मेंटली फिजिकली इतना ट्रेनिंग देते हैं। और दूसरा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, यानी कि कंपटीशन कौन किस, ऐसा नहीं कि कोई और कंपटीशन, उसमें हम जैसे हम बच्चों को लक्ष्य देते हैं कि sainik school, militteryschool, जवाहर ये गुरुकुल कुरुक्षेत्र, ऐसे sportsschoolrai, इन स्कूल्स की हम कोचिंग आपको प्रोवाइड करते हैं। सो that कि क्योंकि यहाँ क्या होता है, ये जो स्कूल्स है ना, 26 ऐसे स्कूल्स की हम कोचिंग प्रोवाइड करते हैं जो बहुत एलीट है, यानी कि किसी का 70 एकड़ में कैंपस बना हुआ, किसी का 60 एकड़ में, किसी का 150 एकड़ में, इतने बड़े-बड़े कैंपस, और वहाँ बच्चों को सारी फैसिलिटीज़ मिलती है, swimming, horse riding, running, athletics, सारे वो आ, मतलब क्योंकि उनका जो तरीका है ना ट्रेनिंग देने का, उनका जो बच्चों को सिखाने का तरीका वो बहुत ही अलग है। और वहाँ बच्चों को फिज़िकली मेंटली इतना स्ट्रॉन्ग किया जाता है। तो उस स्कूल में एडमिशन लेने के लिए क्या प्रोसेस होगा वो आप मुझे दिए हुए नंबर पे व्हाट्सअप कर सक व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों ये और दूसरा मैं बताना चाहूँगा कि वहाँ की गाइडलाइन सारी की सारी हम प्रोवाइड करते हैं। और इसके अलावा भी अगर आपको किसी प्रकार की कोई मुझसे गाइडलाइन चाहिए या मुझसे कोई कंसल्टेंसी चाहिए तो मेरा दिए हुए नंबर के ऊपर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। अपने बच्चों की साइकोलॉजी के रिगार्डिंग कोई भी आप मुझसे संपर्क कर सकते हो। और दूसरा मैं बताना चाहूँगा, जो हमने स्कूल, जो हमने इंस्टीट्यूट स्थापित किया, आप उसको इंस्टीट्यूट कहिए, मैंने वो जो स्कूलिंग सिस्टम है ना, जो ट्रेडिशनल स्कूल सिस्टम, ऐसा नहीं है वहाँ। वहाँ सिर्फ हम बच्चों को मोटिवेशन देते हैं, बच्चों को साइकोलॉजिकली ट्रीट स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, बच्चों को मेंटल रूप से स्ट्रॉन्ग बनाते हैं और बच्चों को फिजिकल रूप से स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। और कंपटीशन की भावना उनमें ऐसे पैदा करते हैं कि वो एक अच्छे इंस्टीट्यूट में भी चले जाएं और हमेशा हाई मोरल में रहे। इसके लिए मैं एक आ, हमने क्या किया, पहले क्या होता, हमने सिर्फ वहाँ के आसपास के एरिया में ही ये कंसेप्ट लेके आए थे और अब मैंने क्या किया, हमने हमारी पूरी टीम इसमें लगी, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आना शुरू हो गया हिसार से। तो हम हर सेक्टर को कवर करें, सेक्टर 16-17 से सेक्टर 14, सेक्टर 13, सेक्टर 1 4, सेक्टर 5, सेक्टर 3, सेक्टर 9 11, सभी जगह हमारी बस की फैसिलिटी अवेलेबल होगी। और ये जो स्कूलिंग सिस्टम आपका, जैसे मॉर्निंग में एट टू अप्रोक्सीमेट टू ओ क्लॉक तक जो स्कूल चलता है उस तरीके से ये स्कूल चलता है। और जो उनका जो एजुकेट ट्रेडिशनल एजुकेशन सिस्टम था उसको हमने थोड़ा सा डिफरेंट मोड में लाके और एक कंपटीशन के बाउंड उसमें हमने सारा सिलेबस इख्तियार कर दिया। तो दोस्तों इस तरीके के स्कूल में अगर आप ऐसे स्कूल के बारे में जानना चाहते हैं या फिर ऐसे स्कूल आपको अगर मिल रहा है तो आपको एक बार क्वेरी ज़रूर जनरेट करनी चाहिए, यानी कि आपको पूछताछ ज़रूर करनी चाहिए। तो बाकी सारी जानकारी मैं अगले वीडियो में दूंगा, तब तक के लिए आप मुझे Like, Share और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।